कब रिलीज होगी शारुखान की पठान आखिर शारुख की बेटी अगर किसी लड़के को किस करती है तो शारुख उसके होट करतेंगे क्या होने वाली है पठान की खास बाते हैं हेलो फ्रेंग साम देख रहें बॉलीग्रास ट्यूडियो मैं सोनी कज्यार बॉलीवुट के बादशा शारुखान अपनी एक्टिंग को लेकर हमेशा सब के दिलों पर आज करते हैं लेकिन शारुख की एक और बड़ी बात है जिस जो परिवार के पति प्यार है उसके लिए फैस बहुत ज्यादा उनकी तारीफ करते हैं इसा कई रह Town अपनी परिवार के लिए एरपोर्ट पर छोड़ने और लेने जाते हैं एक बार कॉफी विद करन के सीजन फाइब में शारुखान पहुचे थे और वहाँ पर उन्होंने सुहाना के बॉइफरिंड को लेकर कुछ बाते कहीं थी जिसे सुनकर सभी लोग डंग रहे गए दरसल करन जोहर के शो कॉफी व बताया कि उनका पहला बॉइफरिंड 16 साल की उम्र में बना था इस बात को सुनकर करन जोहर ने शारुख से पूच डाला आपके बेटी 16 साल की है क्या आप उस इंसान को मार डालेंगे अगर उसने आपके बेटी को किस किया इस पर शारुख ने जवाब दिया मैं उसके करन ने इसके आगे कहा कि शारुख न पहले से ही अपनी बेटी की निगरानी रखे हुए है वही इस एपसोड में करन ने ये भी बताया कि शारुख अपनी फैमली के बारे में काफी नियूरॉटिक टाइप के हैं फिर्मेकर ने बताया कि उनकी 16 साल की बेटी है और अगर उन्हें लगता है कि उसको बॉइफरेंड है तो बस काम खत्म आपको बताते है दिली के रहने वाली शारुख ने अपने दम पर फिल्म इंडस्ट्री में काफी जगा बनाई लेकिन ये बात बहुत हैरानी की है क्योंकि फिल्मों में अकसर रोमांटिक किरदार करते होई न के साथ दिपिका पदकोन नजर आएंगी साथ ही सलमान खान भी होंगे और जॉन भी होंगे मतलब की मल्टी स्टारर ये फिल्म है आप देखना होगा कि कमबैक क्या धामाल मुचाता है वैसे ये फिल्म इसी साल रिलीज होनी थी लेकिन कोविट के चलते लगातर पोस्पोन का तो कितना वेट कर रहे हैं आप ठान का नीचे कमें सेक्शन में जरूर बताएगा और इसी तरह की दूसरे अप्डेट्स के लिए सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल पॉलिग्रास स्टुडियोज को